मीठे बाबा दुख हरता सुख करता है और बाबा की याद से हमारे सब दुख दूर हो जाते हैं। तो आज इस बात पर विचार चल रहा था कि हमारा जो सुख के साथ संबंध है वो बहुत अटपटा है, है ना। हम सबको सुख चाहिए। मनुष्य क्या कहता है कि मुझे सुख चाहिए। सुख और शांति दो ही बातें हैं जो मनुष्य कहता है मुझे चाहिए। पर अगर उसे पूछो कि सदा सुख पॉसिबल है तो कहता नहीं, है ना। क्योंकि बुद्धि में ये भी बैठा हुआ है कि सदा सुख नहीं हो सकता। संन्यास धर्म में तो इतना स्पष्ट ये बात कही गई कि सुख काग विष्ठा समान है। जैसे कौवे की जो ड्रॉपिंग्स होती हैं, उसका मल होता है, वो जैसे बहुत थोड़ा होता है, ऐसे सुख इतना ही हो सकता है। स्थायी सुख, सदा सुख वो हो नहीं सकता। और कहीं ना कहीं ये भी बताया गया है कि सुख के पीछे भागना भी माया है, क्योंकि समझा जाता है कि सदा सुख पॉसिबल नहीं है। जब हम भी ज्ञान में आए तो हमें बाबा से मिलने से पहले ये नहीं पता था कि 2500 वर्ष सुख धाम होता है, जहाँ दुख की कोई बात नहीं होती। आप में से किसी को मालूम था ये कि ऐसी दुनिया भी होती है जहाँ कोई दुख नहीं, अकाल मृत्यु नहीं, कोई बाढ़ आदि नहीं, कोई भूख नहीं मरता, कोई रोग बीमारी नहीं होते। हम तो बाबा के पास आए उससे पहले कभी कल्पना भी नहीं करते थे कि ऐसी दुनिया कहीं हो सकती है। पक्की बात है ना। तो जो चीज़ संकल्प में ही नहीं, उसकी सृष्टि कैसे बने। जब भी हमारा इस सेवा क्षेत्र में साधु संतों से कभी मिलना होता है तो मैं हमेशा उनको ये प्रश्न पूछती हूँ कि आप एक ऐसी दुनिया की का संकल्प करते हैं जहाँ सिर्फ सुख ही सुख हो, जहाँ दुख ना हो।
तो हमेशा यही उत्तर आया है कि ऐसा सोचना भी माया है, क्योंकि दुख हमेशा होता है, दुख सत्य है और सुख मिथ्या है। तो मैं उनको ये बात हमेशा उसके बाद पूछती हूँ कि ठीक है, हम सुख की एक्सपेक्टेशन रखें, वो मुझे समझ में आता है कि सुख की इच्छा या एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी, क्योंकि उसमें सुख में प्रॉब्लम नहीं है, एक्सपेक्टेशन या इच्छा में प्रॉब्लम है। <laughs> है ना? क्योंकि किसी भी चीज़ की जब आप इच्छा रखते हैं या एक्सपेक्टेशन रखते हैं तो उससे आपको दुख मिलता है, चाहे आप सुख की ही रखें। लेकिन मैं यहाँ पर ये नहीं कह रही कि इच्छा रखें या एक्सपेक्टेशन रखें, पर अगर ये कहें कि सुख की दुनिया हम बनाएं, हम क्रिएट करें, तो क्या अच्छा होगा? तो फिर कहते हैं हाँ ये तो अच्छा है। <laughs> अगर सुख की दुनिया बना सकते हैं, लेकिन सुख की दुनिया कैसे बनाएं वो बात तो बाबा के सिवाय कोई बता नहीं सकते, क्योंकि सुख धाम के रचयिता या दुख हरता सुख करता, ये तो एक बाबा का ही टाइटल है या बाबा की महिमा है। तो हम हमेशा ये सोचते हैं कि सुख चाहिए, पर स्थायी सुख पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हम कितना भी कहें हमारे अंदर भक्ति के संस्कार नहीं हैं। कई ऐसे भी होते हैं जिन्होंने इस जन्म में भक्ति नहीं की है, लेकिन भक्ति के संस्कार सब में होते हैं, है ना। मुझे याद है एक माता थी, तो वो मुझे कहती कि मैं भगत नहीं हूँ और मैंने इस जन्म में कभी भक्ति नहीं की है, तो आप मुझे कोई भी भक्ति की बात नहीं बताना, है ना, कोई भी भक्ति की बात नहीं बताना, सिर्फ ज्ञान की बातें सुना दीजिए, क्योंकि मेरे में कोई भक्ति के संस्कार नहीं है। तो मैंने कहा नहीं, भक्ति की संस्कार तो सब में होते हैं। <laughs> तिरसठ जन्म हमने भक्ति की है। तो मुझे कहती नहीं नहीं, बिलीव मी, मेरे अंदर नहीं है। तो फिर क्या हुआ, एक दिन कोई एक आए और उन्होंने ऐसे ही, है ना, जैसे वो बाहर निकल रही थी तो कोई एक रास्ते से जा रहे थे, भभूत लगा रहे थे सबको। <laughs> तो जैसे ही बाहर निकली उनको भभूत लगा दिया। तो जैसे ही भभूत लगा दिया तो वो घबरा कर अंदर चली आई।
और मुझे कहती कि ये क्या लगा दिया मुझे आ, किसी ने बाहर और मैं अभी चेहरा धोती हूँ। तो मैंने कहा भले ही धो लीजिए लेकिन ऐसा क्या हो गया? <laughs> तो मुझे कहती नहीं नहीं ये सबसे ना प्रभाव पड़ जाता है। तो मैंने कहा आप तो कह रहे थे आपके अंदर भक्ति के संस्कार नहीं है। <laughs> तो मुझे कहती नहीं नहीं वो मतलब मैं करती नहीं हूँ लेकिन ऐसे कोई कर दे तो उसका प्रभाव तो पड़ेगा ना। तो मैंने कहा यही तो है भक्ति का संस्कार, डर, प्रभावित होना, <laughs> चीज़ों में अंधविश्वास रखना, यही तो है। अगर किसी ने लगा दिया तो क्या है, एक है ना चीज़ ही तो है, उसका आप इतना संकल्प में क्यों ला रहे हैं कि इससे मुझ पर कुछ हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। संकल्प में लाएंगे तो सृष्टि बनेगी ना, तो संकल्पों में क्यों लाना है? ठीक है आपको अच्छा नहीं लगा, आपने चेहरा धो लिया, लेकिन संकल्प क्यों चला? संकल्प चला किस आधार से? क्योंकि कहीं ना कहीं आपके अंदर वो भक्ति का संस्कार है। तो आप सोचो कि हम कई बार ये जानते भी नहीं कि हमारे अंदर कितने पुराने, क्योंकि तिरसठ जन्मों से हम भक्ति मार्ग में रहे तो भक्ति के अनेक संस्कार हैं, लगाव, झुकाव, प्रभाव, हर प्रकार के संस्कार हमारे अंदर हैं। अब बाबा हमें कहते हैं कि जो भी तुमने वहाँ सुना वो सब क्या है ना, वो मनुष्य मत और मेजॉरिटी झूठी मत। और अब बाबा हमें सच्ची बात बताते हैं। और सच्ची बात क्या है कि ऐसा नहीं है कि सच सुख कागविष्ठा समान है। सच्ची बात यह है कि हम तो 2500 वर्ष सुख धाम के मालिक रहते हैं। सच्ची बात यह है कि आत्मा का ओरिजिनल स्वरूप सुख स्वरूप है। मुझ आत्मा का पिता सुख का सागर है और 2500 वर्ष तक मैं आत्मा सुख धाम की अधिकारी आत्मा रहती हूँ। लेकिन ये बात हमारी बुद्धि से अब इरेज हो गई है, क्योंकि 2500 वर्ष हम इतना दुख में रहे ना कि हमें लगता है दुख ही नेचुरल और नॉर्मल है और सुख कभी-कभी मिल जाता है, लेकिन वो ऐसे गलती से मिल जाता है, लेकिन सुख स्थायी नहीं हो सकता। <laughs> लेकिन बाबा कहते हैं तुम तो सुख धाम की मालिक आत्मा हो, तुम तो सुख की अधिकारी आत्मा हो। आप देखो जब से हम छोटे होते हैं तो हमें क्या कहते हैं घर वाले कि ज़्यादा हंसो मत नहीं तो रोना पड़ेगा।
है ना? कहते हैं ना, ज़्यादा खुश मत हो, नहीं तो फिर रोना पड़ेगा। तो क्यों कहते हैं? क्योंकि हमारे अंदर ये फीड किया जाता है कि खुशी ज़्यादा देर नहीं रह सकती। और अगर हम ये सोचते हैं कि खुशी जो है वो ज़्यादा देर नहीं रह सकती, तो फिर नेचुरल है कि थोड़ी देर खुश होंगे, फिर कुछ ना कुछ बात आएगी, क्योंकि संकल्प से सृष्टि बनती है। जो आप मानते हैं वो तो आपका सत्य बनेगा ही बनेगा। फिर आप देखो कि सुख भी जो है, हमें एब्सोल्यूट सुख की आत्मा सदा सुख स्वरूप रहे, उस बात से हमें बहुत दूर कर दिया गया। हमें हमेशा सुख क्या कर दिया, कंडीशनल, है ना। अगर सक्सेस मिली तो सुख, फेलियर मिला तो दुख, है ना। संबंध में ये चाहिए वो चाहिए, वो मिला तो सुख, अटेंशन मिला तो सुख, एप्रिसिएशन मिला तो सुख, नहीं तो दुख, है ना। अगर आपने संबंध में मेहनत की, भोजन पका कर खिलाया, लेकिन अगर सामने वाले ने प्रशंसा नहीं की तो दुख, प्रशंसा की तो सुख। तो हमने इतनी सारी सुख को लेकर कंडीशंस डाल दी कि सुख बहुत मुश्किल हो गया, क्योंकि हमने कहा कि सुख इन इन बातों में अलाउड नहीं है। छोटे थे, कोई डांट दे और आप मुस्कुराते रहे, होता है ना, स्कूल में पनिशमेंट मिली है और बाहर खड़े हैं, बच्चे तो हंसते हैं ना <laughs> पनिशमेंट मिली है, बाहर खड़े हैं, डंडे भी पड़े हैं, लेकिन फिर भी खुश हैं। तो आकर क्या कहते हैं, शर्म नहीं आ रही है, इसमें भी खुश हो। <laughs> और दो डंडे लगाते हैं कि अभी रो। <laughs> अगर रोए नहीं तो फिर वो जो मार पड़ रही है या जो आप पर किया जा रहा है उसका असर नहीं हो रहा। तो सुख को, सुख अलाउड नहीं है, या हर समय सुखी रहना, खुश रहना अच्छी बात नहीं है। सुख तो कभी-कभी होना चाहिए, है ना। Happiness should be a rare event. <laughs> जब आप उसको कमाएं, डिज़र्व करें, जब कुछ करें, जब कुछ बड़ा हो, तब खुश होना चाहिए। बाकी टाइम नॉर्मली कैसा रहना चाहिए? उदास रहना चाहिए। <laughs> और अगर हम हमेशा खुश रहते हैं तो फिर वो नॉर्मल स्टेट नहीं, फिर कहेंगे हमेशा खुश हैं तो फिर कुछ करने की, पाने की इच्छा नहीं होगी इनको। तो इस तरह से हमारा जो सुख का पूरा आइडिया है उसको बहुत ख़राब कर दिया जाता है।
और मैं समझती हूँ कि इस संसार में आज इतने दुख का कारण जो है वो एक तो जो मूल कारण है वो है पतितपना, लेकिन पतितपने के साथ ये जो मान्यताएं आई, ये जो ढेरों है ना, चाहे धर्म की तरफ से, चाहे समाज की तरफ से, चाहे परिवार की तरफ से, ये जो बातें हमारी बुद्धि में बैठी, उस कारण से हमारा सुख के साथ नाता बहुत ख़राब हो गया। और फिर हर व्यक्ति आज कहता तो है कि मुझे सुख चाहिए, पर सुख पॉसिबल भी है ये भी नहीं सोचता। फिर आप देखो, जब हम सुख की बात करते हैं तो तन का सुख, मन का सुख, धन का सुख और संबंध का सुख, ये चार मुख्य सुख की बातें होती हैं ना। और अगर दुख की भी लिस्ट बनाएंगे तो तन, मन, धन और संबंध, ये चार प्रकार से मुख्य दुख आते हैं। या प्रकृति, तन को आप प्रकृति से भी रिप्लेस कर सकते हैं, तो प्रकृति की तरफ से, मन, धन और संबंध की तरफ से। अब आप देखो कि तन से जिनको सुख होता है, तन का सुख जो है वो तो हम कहते हैं हाँ हर व्यक्ति को सुख मिलना चाहिए, है ना। मन जो है, मन का सुख हर एक को मिले, हम कहते हैं मन तो घोड़ा है, मन तो है ना पाजी है, मन तो ऐसा है, मन सुखी रहे, मन शांत रहे, उसको हम मानते नहीं। हम कहते हैं मन में हर प्रकार की भावनाएं आएंगी। यहाँ तक कि साइकोलॉजी जो है वो कहती है कि अगर आप कुछ इमोशंस दुख के फील नहीं करते तो ये अच्छी बात नहीं है, है ना। आप अगर किसी साइकोलॉजिस्ट के पास जाएंगे तो वो आपको एक चार्ट देते हैं जिसमें हैप्पी इमोशंस, सैड इमोशंस, है ना, दुख, पीड़ा, वेदना, भय, इन बातों को भी वो कहते हैं कि आपको महसूस करना चाहिए। अगर आपको भय नहीं लगता, आपको दुख नहीं होता, तो आप नॉर्मल नहीं हैं। <laughs> तो मन का भी जो सुख है वो हमारी नेचुरल स्टेट पॉसिबल है, या सदा सुख सुखी रहना नॉर्मल है, नेचुरल है, इसको आज हम मानते नहीं। साइकोलॉजिकली भी हम इसको नहीं मानते। फिर है ना, क्योंकि दुनिया में आज अगर आप ये एक प्रूवन चीज़ है कि साइकोलॉजी कहती है हमारे नेगेटिव इमोशंस भी बहुत नॉर्मल और नेचुरल है, और अगर वो नहीं है तो there is something abnormal about you. लेकिन बाबा हमें कहते हैं नहीं, आत्मा की जो मूल अवस्था है वो शांत स्वरूप, सुख स्वरूप, प्रेम स्वरूप, पवित्र स्वरूप है, उसमें कोई नेगेटिव इमोशन नहीं है। सतयुग से लेकर त्रेता युग 2500 वर्ष हम कोई नेगेटिव इमोशन फील ही नहीं करेंगे।
और वो परफेक्टली नॉर्मल है, नेचुरल है, लेकिन ऐसी मान्यता नहीं है दुनिया में। अब मैं आपको ये बातें क्यों बता रही हूँ? क्योंकि what you believe determines how you behave. अगर आपकी बिलीफ में चेंज नहीं आता तो आपके एक्सपीरियंस और बिहेवियर में चेंज नहीं आ सकता। तो ये जो बिलीफ सिस्टम है हमारे सुख को लेकर, इन पर हमें काम करने की ज़रूरत है। फिर तीसरा, धन को लेकर। धन को लेकर मनुष्य की क्या मान्यता है कि अगर धन अपने पास है तो वो सुख है, लेकिन दूसरे के पास है तो वो करप्शन है। <laughs> है ना? किसी और को धनवान देखते हैं तो फिर क्या कहेंगे, ये तो ऐसे है ना, इतना पैसा तो करप्शन से आता है, ये तो गलत काम करते हैं, ये तो ऐसे हैं। तो इसका मतलब सतयुग में तो सब बहुत करप्ट होंगे, <laughs> इसीलिए इतना अखिचार धन है, है ना। तो हमारा जो धन का सुख के प्रति भी जो एटीट्यूड है वो ये है कि धन हमेशा करप्शन से आता है। लेकिन बाबा कहते हैं, लेकिन कब तक? जब तक दूसरे के पास है, है ना। तो दूसरे के पास जब भी धन है तो वो करप्शन से आया। अब क्या है, चाहे आप दूसरे के बारे में ही सोचें, लेकिन वो आपका बिलीफ सिस्टम है। अगर आपका ये बिलीफ सिस्टम है कि दूसरे का धन हमेशा करप्शन से आता है, तो इसका मतलब आपके जीवन में या तो करप्शन और धन दोनों होगा या दोनों में नहीं, में से कोई नहीं होगा, क्योंकि आपका बिलीफ सिस्टम आपकी लाइफ की जर्नी को तय करता है। तो अगर आपके अंदर ये बिलीफ सिस्टम है तो भले ही आप उसको दूसरे के लिए प्रोजेक्ट कर रहे हैं, लेकिन वो जो आप कर रहे हैं उस आधार से आपकी अपनी जीवन में या तो करप्शन होगा तब धन होगा, या दोनों ही नहीं होंगे। तो इसका मतलब मनुष्य आत्मा अपनी ही मान्यता से, अपनी ही धन के सुख से अपने को वंचित करती है ना। और फिर संबंध का सुख, संबंध का सुख कैसे मिलता है? तो हम कहते हैं संबंध में सुख हमें उससे मिले, दूसरे से मिले, है ना। सामने वाला मुझे सुख दे, लेकिन संबंध मैं आत्मा संबंध में आते जिस प्रकार के संकल्प, वृत्ति, दृष्टि और कर्म करती हूँ, उन कर्मों से मुझे सुख मिलता है। अगर आप सुख मांगेंगे संबंध में तो संबंध में सुख नहीं मिलता। और संबंध में सुख भी क्या है? आजकल कहेंगे कोई तारीफ करे, कोई अटेंशन दे, कोई विकारों की पूर्ति करे तभी सुख है। लेकिन संबंध में नेचुरल प्यार है, सम्मान है, उसको कहेंगे संबंध का सुख। लेकिन आजकल नेचुरल प्यार सम्मान में कोई नहीं जाता। मुझे अभी एक बहन आई थी, उसका रिसेंटली डिवोर्स हुआ है तो वो मुझे बहुत अच्छी एक बात कह रही थी, कहती दीदी जब शादी होती है ना तो सारी बातें डिस्कस होती हैं, कितना दहेज मिलेगा, बच्चे कितने पढ़े लिखे हैं, कितना कमा रहे हैं, लड़की कितनी सुंदर है, लड़का कितना कमाऊ है, सारी बातें होती हैं। बस ये नहीं पूछते कि इनकी नेचर लवफुल रिस्पेक्टफुल है या नहीं। <laughs> और कहते कि मूल तो संबंध में वो है ना, अगर सामने वाले के अंदर लव और रिस्पेक्ट की क्वालिटी ही नहीं है या मेरे अंदर लव और रिस्पेक्ट की क्वालिटी ही नहीं है तो रिलेशनशिप कैसे बनेगा। लेकिन उन बातों को कोई नहीं पूछता। तो मुझे ये बहुत स्ट्रेंज लगता है कि अभी सब पूछते हैं कि रिश्ता टूट क्यों गया, लेकिन तब किसी ने नहीं पूछा कि ये जो रिश्ता हो रहा है इसमें इन दोनों की नेचर कैसी है। तो नेचर को कोई नहीं मिलाते, जन्म पत्री मिला रहे हैं, नौकरी चाकरी स्टेटस पोजीशन सब मिलाया जा रहा है। तो आप सोचो कि संबंध का सुख कैसे मिलेगा। तो बाबा हमें ये बात समझाते हैं कि हमारा सुख को लेकर जो सारी मान्यताएं हैं उन मान्यताओं में बहुत प्रॉब्लम है और इसी कारण से धीरे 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 हम सुख सुख धाम से उतरते उतरते आज ऐसे दुख धाम में पड़े हैं। अब बाबा हमें कहते हैं अब हम बच्चों को दुख हरता सुख करता बाप दोबारा सुख धाम ले जाने आए हैं। और दोबारा सुख धाम जाने के लिए क्या करना पड़ेगा? तो बाबा ने हमें बहुत सिंपल फॉर्मूला बताया है, पवित्रता सुख शांति की जननी है, है ना। और ये जो मैंने जितनी भी आपको मान्यताएं बताई ये भी क्या है, पतित दुनिया की, देह अभिमान की दुनिया की झूठी मान्यताएं, ये भी अपवित्रता का हिस्सा है। और फिर इन मान्यताओं पर चलते चलते पतित कर्म करते करते, और वैसे भी क्योंकि आत्मा दे देह अभिमान में आते आते पतित बनती है, तो उस पतित पने के कारण आत्मा का सारा सुख शांति खो गया। तो बाबा हमें कहते हैं पवित्रता सुख शांति की जननी है, अपवित्रता दुख अशांति का बीज है। तो अभी बाबा कहते हैं तुम्हें अगर दोबारा सुख की दुनिया में जाना है तो क्या करना पड़ेगा, तुम्हें अभी पावन बनना पड़ेगा, सतो प्रधान बनना पड़े, पाप नाश करने पड़े। लेकिन वो कैसे होगा, बाबा की याद से। तो फिर से सुखधाम का मालिक बनना है तो हमें एक बाबा की याद में रहना है। अब आप देखो, दुख दो प्रकार का होता है। एक होता है साइकोलॉजिकल पेन, और एक होता है प्रैक्टिकल दुख, जैसे कि साइकोलॉजिकल पेन में क्या कहेंगे, इच्छाओं वश जो दुख होता या मोहवश जो दुख होता है ना, प्रैक्टिकल नहीं है लेकिन मोह है तो दुख होता है। अभी जैसे एक बहन कहती थी कि मुझे डिप्रेशन हो गया है, तो मैंने कहा डिप्रेशन क्यों हो गया? तो कहती मैं और मेरे युगल एक ही कंपनी में काम करते हैं और मेरे युगल किसी से भी बात करते हैं तो मुझे इनसिक्योरिटी होने लगती है और मैं सारे दिन वहाँ बैठे बैठे, है ना, मैं सैलरी लेने नहीं जाती, मैं वहाँ चौकीदारी करने <laughs> जाती हूँ। मैं सारे दिन ये देखती रहती हूँ, ये इनसे बात कर रहे हैं, ये इनसे मिल रहे हैं, ये उनके साथ पाँच मिनट खड़े हुए, ये उनके साथ हंस रहे हैं, और कहती मैं पूरी बीमार हो चुकी हूँ। और फिर कहती अभी मुझे, मैं साइकाइट्रिस्ट के पास गई तो उसने दवाइयाँ दी मुझे। तो मैंने कहा फिर दवाई देने से क्या होगा, दवाई तो आप खाते रहेंगे तो वो जो एहसास है वो आपको कम होगा, लेकिन वो जो आपने संस्कार बनाए हैं वो तो एज it is रहेगा। अब आप देखो इनसिक्योरिटी से जो आत्मा को तड़पन हो रही है या अटैचमेंट से या भय से, अगर आपको किसी चीज़ का भय खा रहा है, वो भय आपको दिन रात परेशान करता है, लेकिन हो सकता है उस भय का कोई रियल फाउंडेशन ना हो, बाहर कोई ऐसी बात ना हो। तो एक दुख होता है, दुख का एक जो आयाम है या एस्पेक्ट है वो है साइकोलॉजिकल। दूसरी बात है जैसे बीमारी है, कोई भूखा मर रहा है, है ना, भूख भूखमरी है, बीमारी है, अकाल मृत्यु है, या आप सोचो कि गर्भ जेल की सज़ाएं हैं, या आप बाढ़ है, सूखा है, प्राकृतिक आपदाएं हैं, वॉर है, या कोई आ, कोई आक्रमण कर रहे हैं, तो इन बातों को तो हम ये नहीं कह सकते ना कि ये साइकोलॉजिकल है, ये तो रियल है। अगर बॉम्ब फट रहे हैं, आक्रमण हो रहे हैं, वॉर हो रही है, या कहीं पर खाने आदि के लिए भी सामग्री नहीं है, या बीमारी है, भूखमरी है, तो इन चीज़ों को हम कहेंगे हाँ ये रियल दुख की बातें हैं। तो अब बाबा हमें कहते हैं कि सुख धाम में ये दोनों ही प्रकार के दुख नहीं होते, ना साइकोलॉजिकल वाले ना वो रियलिटी वाले। और ये दोनों प्रकार के दुखों से कैसे हम छूटेंगे? तो बाबा हमें हमारी जो हम देखो इतनी प्रॉब्लम को इतना समझना पड़ता है, लेकिन सल्यूशन बहुत छोटा सा है। <laughs> क्या है? बाबा को याद करो, बाबा को चलते फिरते उठते बैठते बाबा को याद करो। अब मुझे कल कोई बहुत अच्छा प्रश्न पूछ रहे थे कि बाबा को याद करने का मतलब क्या होता है। तो बाबा को याद हम बाबा को याद करना सिर्फ संगम युग में हो सकता है, क्योंकि बाबा को याद हम तब कर सकते जब बाबा का हमें पूरा परिचय है, पहचान है और हम प्रैक्टिकल बाबा के साथ संबंध में हैं। द्वापर युग से कलयुग तक भी हम भगवान को याद करते हैं, नहीं करते क्या? करते हैं, लेकिन हमें भगवान का कोई परिचय नहीं है, कोई पहचान नहीं है। लेकिन जब बाबा आते हैं तो बाबा हमारे साथ संबंध में आते हैं, हम बाबा को अनुभव करते हैं, हम बाबा के साथ प्रैक्टिकल संबंध में आते हैं। कैसे प्रैक्टिकल संबंध में आते हैं? तो बाबा रोज़ हमसे बात करते हैं मुरली के द्वारा, है ना। और जितना हम बाबा की मुरली को बाबा की याद में सुनते हैं, हम हमेशा इस अवेयरनेस में जब मुरली सुनते हैं ना कि ये बाबा के महावाक्य हैं या बाबा का वो लेटर है जो बाबा ने मेरे लिए आज लिखा है, और उस मुरली को <coughs> जब हम प्यार से ये परमात्मा संदेश मेरे लिए आज आया है, मैं बच्चा और ये बाप, उस भावना से जब हम रोज़ मुरली सुनते हैं ना, तो हमारे को बाबा का की पहचान मिलती जाती है, है ना। आप किसी को कैसे जानते हैं? जब आप संबंध संपर्क में आते हैं, जब आप उनके साथ संबंध संपर्क में आते हैं, बातचीत करते हैं, तो आप किसी को जान पाते हैं, है ना। किसी को अब जैसे मैं आपको जानना चाहूँ तो मैं क्या करूँगी, फ़ोन लगाऊँगी और आधा घंटा बात करूँगी तो मुझे पता लगने लगेगा कि आप क्या सोचते हैं, कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं, क्या आप मानते हैं, किस प्रकार की आपकी सोच चलती है, है ना। हमें तो इतना तक कि आप धारणा के पॉइंट्स लिखते हैं तो भी पता चल जाता है कि, है ना, ये आत्मा इस प्रकार के पुरुषार्थ कर रही है या ये इनके जीवन में चल रहा है। तो कैसे पता चलता है? जैसे ही आत्मा अपने आप को कर्मों में एक्सप्रेस करती है तो उसकी पहचान मिलने लगती है। तो बाबा भी जब आते हैं तो बाबा हमें मुरली के द्वारा अपने आप को हमारे सम्मुख रखते हैं, और जैसे जैसे हम मुरली के द्वारा बाबा के शांत स्वरूप, ज्ञान स्वरूप, प्रेम स्वरूप, सुख स्वरूप, शक्ति स्वरूप का परिचय लेते जाते हैं, है ना। मुरली में जब आप बाबा को सुनते हो, समझते हो, बाबा के महावाक्यों पर चिंतन करते हो, तो आपको बाबा के शांत स्वरूप, ज्ञान स्वरूप, है ना, शक्ति स्वरूप, पतित पावन स्वरूप, त्रिकालदर्शी त्रिनेत्री स्वरूप, सबका परिचय मिलता है। मिलता है कि नहीं?
मिलता है? हाँ, बाबा, बाबा का प्यार कैसे पता चलता है? मीठे बच्चे, मीठे बच्चे को अगर मिठास से सुनेंगे, है ना, फील करेंगे तो आपको बाबा का मीठापन फील होगा। बाबा कितनी शांति से हर बात समझाते हैं। शांति के अंदर धैर्यता भी समाई हुई है, शांति के अंदर, है ना, शांति के अंदर शीतलता भी समाई हुई है। तो बाबा कितनी प्यार से, कितनी शांति से हमें रोज़ गाइडेंस भी देते हैं, शिक्षा भी देते हैं, सावधानी भी देते हैं। तो बाबा, बाबा कौन है, कैसा है, तो जितना हम बाबा की मुरलियों को सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो हमें सिर्फ ज्ञान समझ में नहीं आता, हमें बाबा भी समझ में आता है। और जब बाबा हमें समझ में आता है और फिर जब हम बाबा की याद में बैठते हैं, किस बाप की याद में? जिसका परिचय हमें मुरली के द्वारा मिलता है, है ना। वो ऐसा नहीं कि बाबा की याद अलग है और ज्ञान अलग है, ज्ञान के आधार से याद है। जितना हम बाबा को मुरली के द्वारा जानते हैं, उतना हम बाबा की याद में एक्यूरेट बैठते हैं, ठीक है ना। जैसे आप देखो, दुनिया में भी हम किसी लौकिक संबंध में रहते हैं, किसी देहधारी के साथ भी, तो वो भी कौन है? है तो आत्मा। अब उनके साथ आप 24 घंटे रहते हो क्या? रहते हो? हाँ, फिजिकली रह भी सकते हैं, लेकिन कभी बात कर रहे हैं कभी नहीं, तो किसी के साथ कितना संपर्क रहता है, आधा घंटा, एक घंटा एक दिन में, लेकिन आप उनके साथ मोस्टली कहाँ रहते हो? यहाँ। सारे रिश्ते कहाँ हैं? यहाँ, सोच में, <laughs> है ना। आपके सारे संबंध कहाँ चल रहे हैं? यहाँ। तो जब बुद्धि योग उस आत्मा से रखते हो, जैसे आप सोचो कि सुबह सुबह घर में कोई संबंध जिनके साथ है, उन्होंने आपको सुबह सुबह कुछ कड़वी बात कह दी, फिर वो ऑफिस चले गए, उसके बाद आप सारे दिन, है ना, क्या कर रहे हो? उस कड़वे स्वरूप के साथ बुद्धि योग लगा रहे हो, और शाम तक जब वो वापस आए आपकी कड़वाहट 100% मल्टीप्लाई हो चुकी है, 100 गुना। <laughs> क्यों? क्योंकि आपने उनके कड़वे स्वरूप के साथ बुद्धि योग लगाया हुआ है। तो हमेशा संबंध में दो बातें होती हैं, एक प्रैक्टिकल संबंध से परिचय और पहचान, और दूसरा बुद्धि योग के आधार से उस संबंध में रहना और अनुभव करना।
तो बाबा के साथ भी संबंध ऐसे ही बनता है। जो बच्चे बाबा की मुरली नहीं सुनते उनका बाबा के साथ संबंध नहीं बन सकता, क्योंकि उनको परिचय ही नहीं है। जब परिचय नहीं होता, पहचान नहीं होती, तो हमारा संबंध किससे होता है? आइडिया ऑफ गॉड से, परमात्मा से नहीं, परमात्मा के आइडिया से। <laughs> और जैसे जैसे हम मुरली को सुनते हैं, अनुभव करते हैं, ये मेरा बाबा है, ये ऐसे बोलता है, ऐसे रिस्पॉन्ड करते हैं, ये इनकी मत है, इस प्रकार से ये हमें चाहते हैं या ये डायरेक्शन देते हैं, या इनके प्यार का पात्र ऐसे बना जाता है। तो जितना जितना हम बाबा की मत को, बाबा की बुद्धि को समझते हैं, और फिर उसी बाबा से जिनको हम मुरली के द्वारा पहचानते हैं, जितना हम बुद्धि योग रखते हैं उस बाप से, क्योंकि बाबा कितना शांति का सागर है, बाबा कितना प्यार का सागर है, या बाबा का रूहानी प्यार कैसा है, है ना। मेरे रूहा रूहानी प्यार की आपकी एक्सपेक्टेशन और बाबा की रूहानी प्यार की रियलिटी मैच भी तो करनी चाहिए। <laughs> अगर हम बाबा के रूहानी प्यार को मुरली के द्वारा समझते नहीं और हम समझते रूहानी प्यार जिसका होगा वो तो मेरी परिस्थितियाँ ठीक करेगा, तो आपकी एक्सपेक्टेशन और उसकी रियलिटी मैच ही नहीं करेंगे। तो आप बाबा के साथ योग लगाएंगे, लेकिन उस योग से आपको क्या होगा कि मेरा बाबा बैठा है, परिस्थिति सॉल्व हुई या नहीं। लेकिन अगर आपको समझ में आता है कि रूहानी प्यार माना बाबा मुझे शक्ति दे रहे हैं, मुझे सेंच रहे हैं, तो फिर उस बाबा से आप योग लगाते हुए शक्ति लेंगे। तो बाबा कहते जितना तुम मुझे चलते फिरते उठते बैठते याद करेंगे तो दो बातें होती हैं उससे। पहली बात कि तुम्हारे विकर्म विनाश होते हैं, माना जो भी तुम्हारे सामने पिछले जन्मों के विकर्मों का बोझ जो आया है परिस्थितियों के रूप में, उन परिस्थितियों में तुम रिएक्ट नहीं करते और विकर्म नहीं बनाते, तुम उनको पार कर लेते हो। तो क्या होता कि हमारा हिसाब किताब चुकतू हो जाता। इसीलिए सतयुग में फिजिकल पेन की बातें नहीं आएंगी, है ना। सतयुग में फिजिकल दुख की बातें नहीं आएंगी, क्योंकि वो दुख की हिसाब किताब हम अभी बाबा की याद में चुक्त करते हैं। और दूसरा बाबा कहते हैं कि जब तुम मेरे याद में रहते हैं तो तुम सतो प्रधान बनते जाते हो, क्योंकि बाबा के संग का रंग हमें लगता है और बाबा तो प्यार का सागर, पवित्रता का सागर, ज्ञान का सागर है। तो जैसे ही बाबा का संग का रंग लगता है, जो हमारे अंदर ऑपोजिट है, अपवित्रता, अज्ञान, अशांति वो जैसे ख़त्म होती जाती। तो आत्मा भी पवित्र होती है, तो जैसे आत्मा पवित्र होती तो साइकोलॉजिकल पेन सारा ख़त्म हो जाता, और आत्मा जैसे हिसाब किताब चुक्त करती तो वो फिजिकल पेन की बातें ख़त्म हो जाती। इसीलिए सतयुग में दोनों ही प्रकार के दुख नहीं होते। सतयुग में ना तो कोई आत्मा के संस्कारवश दुख होता, क्योंकि आत्मा भी सतो प्रधान है, और क्योंकि हमने सारे विकर्म विनाश कर लिए, सारे हिसाब किताब चुक्त कर लिए, इसलिए वहाँ पर कोई बाहर से भी दुख की बातें नहीं आती। और फिर बाबा कहते हैं अंत मते सोगति भी हो जाती है, क्योंकि जिसको हम हमेशा याद करते हैं अंत में वो ही हमें याद आते हैं। आप में से किस किस को लगता है अंत घड़ी मुझे बाबा याद आएगा? आएगा? हाँ, इतना याद करते हैं बाबा को <laughs> है ना। अच्छे से चेक करना, क्योंकि हमारी कहाँ रग फंसी है पता नहीं। अगर रग फंसी है तो इतना पुरुषार्थ करेंगे और अंत में क्या है ना, बाबा कहते हैं कोई पोतरा धोतरा कोई भी याद नहीं आना चाहिए अंत में, है ना। कई बार जो आ, वैसे कहेंगे रग निकली हुई है, लेकिन किसी एक छोटे से संबंध में भी रग फंसी होगी, कोई छोटे से चीज़ में भी रग फंसी होगी। इसीलिए बाबा कहते हैं कि इतना बाबा को निरंतर याद करना है कि अंत मते सोगति हो जाए। और जैसे जैसे विकर्म विनाश होते हैं ना, हमें अपनी सुख के वर्षे पर भी निश्चय होता जाता है। जो आत्मा के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है ना कि मैं सुख की अधिकारी आत्मा हूँ, तो आत्मा के अंदर कॉन्फिडेंस आता है कि सुख तो मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, मैं तो सुखधाम के वर्षे की मालिक आत्मा हूँ। और जब आपके अंदर ये कॉन्फिडेंस आता है तो संकल्प से सृष्टि, आपका भाग्य भी बनता है कि आप वो जो अभी तक सोचते थे कि सुख तो मेरे में पॉसिबल ही नहीं है, अगर ये निश्चय होता जाता है कि सुख तो मेरा बर्थ राइट है, तो फिर आत्मा उस सुख की अधिकारी एक्चुअली बनती जाती है। अच्छा, ओम शांति।